आज मैं फिर आप लोगों से बात करने आई हूँ और आज मैं आपको बताना चाहते हूँ कुछ जो मिले साथ हुआ है डे बिफोर यस्टेड़े 21st of November was a nightmare for me So I want to share this experience ये वीडियो बनाने का मतलब सिर्फ इतना है कि मैं चाहती हूँ कि जो चीज मुझे नहीं पता थी हो सकता है मैं बेवकुफ हूँ हो सकता है कि कुछ लोग कहेंगे कि आपको इतनी सी चीज पता नहीं थी आपने कैसे किया लेकिन हो सकता है कुछ लोग अभी भी हैं जिनको नहीं पता हो मेरी तरह और उनसे ये भूल ना हो जाए गल्दी ना हो जाए इसलिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ अगर मेरा पास कैश कभी नहीं होता अगर मेरा पास कैश होगा तो वह या तो 100 रुपीज या 200 रुपीज इतना ही रखती हूँ उससे साधा मेरे पास कैश नहीं होता कभी 21st of November को क्या हुआ मेरा Paytium मैंने यूज करने कोशिश करी ग्रॉसरी शॉप पे सुबह तो वह नहीं चला थ्री टाइम्स थ्री टाइम्स वह नहीं चला और उसमें मेसेज आया सम्थिंग वेंट रॉंग और सम्थिंग ऐसे तो मैंने गूगल पे यूज किया और गूगल पे से मैंने कंटीनियों किया उसी दिन जब मेरा सुबह नहीं चला मेरे पास दोपहर को मेसेज आता है कि यॉर के वाइसी इस नॉट कंप्लिटेड और एक नंबर आया उसमें कि यूज किन कंटैक्टिन लगाता और सुनती जहाँ है अएकि मेरा की जह खोनी है तो मैं frequently यह चीज़ सुनती हूं से कि KYC की वेसे उनका पेटियम रूप गया है तो मुझे ऐसा लगा कि शायद मेरा भी KYC है कुछ होआ होगा नहीं चल रहा है और वो message मैंने connect किया कि मेरा जो पेटियम नहीं चला तो वो इसी का message आया होगा मुझे बिल्कुल भी कोई और अंताजा नहीं था फिर भी मैंने उस पर call नहीं किया उस number पर और मैं अपना normal day कर रही थी शाम को मेरे पास एक call आता है और उस call में वो बोलता है कि मैणम आपका KYC नहीं हो रखा है 40% और बाकी है तो मैंने कहा कि अच्छा तो मुझे क्या करना पड़ेगा तो उसने मुझे कहा कि आपको मुझे कुछ नहीं बताना है मैं आपको बताता हूँ और आप अपने आप अपना KYC कर सकते हो और आपको अपना OTP जो आता है जब हम कोई ट्रांजेशन करते हैं वो OTP किसी को नहीं बताना चाहिए तो यह details है जो आपको share नहीं करने चाहिए और अगर कोई आपको link भेजता है ऐसे message में तो आपको वो link पर click नहीं करना चाहिए लेकिन मुझे यह नहीं पता था जो मैं आगे बताने वाली हूँ तो उसने कहा कि मैं आपको एक app download करना है वो है quick support quick support करके और फिर मैंने कहा ठीक है होगा शायद कुछ ऐसा और मैं disturbed भी थी बहुत उस दिन मेरा दिमाग सच में मेरा किसी भी चीज़े मेरा दिमाग नहीं चला उसने कहा quick support एफ download करो और वो app download करते ही उसने कहा कि allow करो उसमें उसके बाद मेरे मोबाइल का सारा डिटेल़् जो भी मेरे मोबाइल पर हो रहा था उसके पास चला गया वो देख सkin dialogues मेरा मेरे mant around को आपकी KTm जो काद करना चाहता हूं आप 13 करेंच कराने के लिए आपको इस कार्ड की डिटेल् आप मुझे बताईए आप खुद डिटेल डालिए और आपकी लिमिट इंक्रीज होगी तो मैंने कहा भी उसे कि मुझे लिमिट नहीं बट जाहिए मुझे भाया क्यूंकि मैं अपना पेमेंट नहीं रहती है बोलते हैं मैंडम कुछ तो लिमिट रखो गे न आप तो मैंने ग तकने हुआ बिकॉस ऑथेंटिकेशन के लिए गूगल पे और यह सब वन रूपीज की ट्रांशन करते हैं और जो कि आपको तुरंत वापिस आजाता है आपके अकाउंट में लेकिन जब दूसरी ट्रांशन हुई 14.99 रूपीज की तो मैंने उसको बोला भया यह मेरे पैसे कहां कट गए यह क्या हो रहा है यहां पर तो उसने बोला कि मैदम आपकी लिमिट बढ़ रही है यह पैसे आपके दुबारा अकाउंट में रिफ्लेक्ट करेंगे तो मैं अब में पस क्योंकि मुझे पता नहीं कि उस एप से हो रहा है मैं सर्फ कंटिनियू से बात कर रही ह और मेरा फिर तीसरी ट्रांजर्शन होई 9999 रूपीस की तब मेरा दिमाग सनग गया था और तब तक मैं समझ गई थी कि मैं फर्स चुकी हूं मैं किसी चीज में ठीक है तो HDFC वालों का क्योंकि मेरा बैंक HDFC में HDFC वालों का एक कॉल आता है जगर आपको कोई बड़ी ट्रा कॉल आया में उनको बोला कि यह ट्रांजर्शन मैं नहीं कर रही है थीजिस टॉप डिस फेयमिंट थीक है और मेरे समयाक और कुछ कोई पेयमिट नहीं होने चाहिए बिकॉज मैं नहीं कर रही हूँ उसने मैंने मेरे बोलने के बावजूद अगले तीन चार ट्रांजेशन और हुए और ऐसा करकर के मेरा पूरा अकाउंट खाली हो गया मैं अपको बता नहीं सकती कि अपनी महनत की कमाई जो मैं दिन रात लगा कर कमाती हूँ वो मेरे सामने मेरे सामने मेरे सामने मेरे पैसों की कटने की मैसेजिस आ रहे थे और मैं कुछ नहीं कर पा रही थी मैं जफ I was just shouting और मैं घर में केली थी and I am very thankful to my neighbor who was with me because मेरे लिए वो बहुत बड़ा सज्वा था बहुत बड़ा जटका था मैं जो नहीं हैंडल कर पा रही थी and सच बताओं तो मैं मरते मरते बची हूँ उस चीज से जो पैसे गए गए शायद मैं भी चली जाती उस दिन फिर and मौके पर मेरे husband आ गए तब तक मेरे husband आ चुके थे उस बंदे ने मेरा दूसरा debit card भी उसकी entry करवा करके उसमें से पैसे कटने शुरू ही हो गए थे कि मेरे husband आ गए और उन्होंने तुरंत वो app डिलीट किया तब मेरे पैसे कटने बंद हुए लेकि मेरा जो पहला account था वो पूरा खाली हो चुका था all money gone ठीक है and still वो phone पे था कि मैं आपकी पैसे जा रहे हैं आपकी पैसे वापिस कर देंगा अभी करता हूं मैं आपको card to card वापिस करता हूं मैं and मुझे उम्मीद थी कि हाँ शायद वापिस कर देंगा शायद मैं जादा सोच रही हूं शायद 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 और तब तक मैं अपने census में भी नहीं थी उसके बाद तो कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ फिर cyber police के पास गए हम हमने report लिखवाई हमने paytium में complain करी सब किया मैंने cyber police वारों ने तो जो सुनाय मैं मुझे सुनाया ठीक है can you believe कि मुझे अगले दिन उस बंदे का दुबारा फोन आता है उस फ्रॉड का ठीक है मैंने वो फोन ने उठाया that time I was in bank ठीक है I was doing all the formalities to freeze my account and everything so मेरे हजबन ने फोन उठाया वो और he was casually talking कि आपके पैसे न आ जाएंगे आ शाम तक आपकी वाइफ कैसी है कल वो बहुत परिशान हो गई थी ठीक है या तो वो यह देख रहा था कि कर मैं फोन उठा लेती तो वो कोशिश करता मेरे दूसरे account से पैसे लेने की या तो पता सब्सक्राइब में नहीं आई कि why to block why can't we trace that number it's a scam ठीक है मेरे दो कोशन है कि पेटियम की security कहा है ठीक है जब पेटियम हम इतना उस पे dependent हो गए हैं लेकिन पेटियम की security कहा है पहली बात मेरा पेटियम ना चलना यह इंडिकेट करता है कि इसका मतलब मेरा पेटियम शाद प पेटियम चल रहा होता और तब मुझे मेसेज आता तो शायद मेरे करता कि मेरा पेटियम तो चल रहा है तो मैं उसको entertaining नहीं करती लेकि मेरा पेटियम ना चला और उसके बाद मेसेज आया मैंने दोनों चीजों को connect किया इसका मतलब पहले से ही सब कुछ हो चुका था दूस क्या है कुछ तो loophole है ना तीसरा ये जब मैंने उस cyber police को बोला कि आप मेरे पस वो phone आ रहा है तो उन्होंने कहा मैंने कहा हम वो trace नहीं को सकते sir why should I block that number तो उन्होंने बोला madam आपना crime patrol बहुत देखते हो आपको लगता है कि number से trace किया सकता है क्या आप मेरे पास आना मैं आप गंटे की class लूँगा और आपको बताऊंगा मेरा question आप लोगों से है और सबसे है मेरे साथ जो होना था हो गया इस video का एक मतलब है कि आप सब aware रहें ये जो हो रहा है दूसरा मेरा question ये है government से कि हमने हर चीज़ को digital करने की कोशिश करिए कि आप इससे यूज करें ये authority कहा है और जब किसी साथ ऐसा होता है तो police कैसे ये क्या answer था कि आप crime patrol बहुत देखते हो ये एक common knowledge है I think सबकी कि हाँ mobile number से किसी को trace किया जा सकता है जब mobile से इतनी सारी चीज़े हो रही है तो trace कि नहीं हो सकता ये जवाब था उसका विकर शायद उसके लिए मेरे पैसे उतन कुछ कि करेगी कोई कुछ नहीं करेगा ठीक है så मैं अब अपने तरफ से यह कर सकती हूं कि मैं at least जितने लोगों इसे मिल रही हूं जितने लोगों को जानती हूं और जितने मेरे आस्पास है ладat कि सब मैं सब को बता रही हूं यह बात कि ऐसा हुआ, ऐसा हुआ, सारी details दे ठीक है, अपने UPI, पिन, अपने मुवाइल में ऐसे सेव, किसी भी ऐसे एप को, HDFC या किसी भी बैंक के आप को रखने की ज़रूरत नहीं है, जब आपके सब कुछ ऐसा हो जाएगा, तो ये वही बैंक हैं, जो आपका सपोर्ट नहीं करेंगे, कुछ नहीं करेंगे ये, कोई कुछ नहीं करेंगा, ठीक है, और हमें, I think, उसके बाद अगले दिन ही, कल के निउस पेपर में आया, पेटियम का ये, क्योंकि ये, मेरे से प मेरे क्लाइंट में ही, तीन लोगों के पास ऐसे मेस्जिस, सेम मेस्जिस आये हुए हैं, और उसमें से दो लोग वो भी कह रहे थे, कि हम ये करने ही वाले थे, कि बात कर लेते हैं, यार कि वाइस ही करवा लेते हैं, अच्छा हुआ आपने बता दिया, तब मुझे लगा कि थैंक गॉड कि मैंने बात कर ली इस बारे में, थैंक गॉड कि मेरे थ्रू उनको पता चल गया कि क्या क्या हुआ, और वो बच गए, इसलिए अगर आप किसी को जानते जो पेटियम यूज करते हैं, तो प्लीज बी अवेर, आप जितने लोगों को बता सकें, बताएं, और किसी को भी इस सदमे से बचाएं, because it is not easy to handle this, चाहे वो 5,000 रुपीज हों, चाहे वो 5,000 रुपीज हों, किसी की hard-earned money उसके सामने चली जाए, इस तरह से, ये जहलना बहुत मुश्किल होता है, थैंक यू